दोस्तो नमस्कार आपका स्वागत है हमारी यूटूब चैनल लेज़े अएरवेदा में देखो आज इतना अच्छा नुस्खा है मेरे पास बहुत ही जवर्दस आप लोगों को देते होंगे लोग आते होंगे बताते होंगे कई लोगों ने बताया भी होगा देखो जो सिला जीत होता है सबको पता है इसमें बहुती अद्भुत ताकत होती है अद्भुत लेकिन इसे यूज करने का तरीका सबको नहीं पता होता कोई दूद में लेता है कोई वैसा पानी से लेता है कोई कैसे लेता है कोई कैसे लेता है लेकिन आज मैं इसके यूज करने का एक ऐसा बहतरीन तरीका बताऊंगा आपको और असली असली आपको नहीं मिलेगा असली की पहँचान बता दूँ असली सिलाजीत जो होता है उसकी पहँचान में बता दूँ जैसे आपने उसे लिया और पानी में डालो पानी में नीचे अगर नीचे जाके और वो बैसा ही रखा रहा, तो समझ लो असली है, और अगर घुल गया उसमें पानी में, समझ लो घुल गया, तो समझ लो बेकार है, समझ गया है, दूसरा ट्रिक बता दूँ, दूसरा ट्रिक ये है, जैसे आपने सिलाजी तर खरीद आये कहीं से, उसे आग पर जलाओ, आग पर जलाओगे तो धुआ नहीं होगा उसमें जलेगा वट धुआ नहीं होगा अगर धुआ हुआ तो समझ लो नकलिए तो आपको किस तरह से यूज़ करना अगर आपको असली चाहिए हमारे पास है असली आपको दे सकते हैं क्या रेट है क्या है आप मुझे मैसेज करना मैं आपको डिस्क्रिप्शन में नमबर दे दूँ है वहां से आप मंगा सकते हैं ठीक है उसके बाद तो ये से यूज़ कैसे करना इस से देखो यूज़ करने के धातू का पतलापन और सपन दोस्त की समस्या आपके मसान की गर्मी आपके सरीर की गर्मी बहुत जल्दी तो आपको थोड़ा सा लेना है दो ग्राम केवल दो ग्राम ठीक है दो ग्राम लेकर उसे पीसो तो सूखा हो तो पीस लो पावडर गीला हो तो आप उसमें सहद मिक्स करोगे सहद एक चम्मस दो ग्राम में एक चम्मस सहद मिक्स करके सुबा साम खाली पेट रो जाना खा ल इसका चार हफ़ते का बताया गया एक महीने का ट्रीटमेंट बताया गया एक महीने में आपकी सारी समस्यां दूर हो जाएगी चाहे दुनिया में कहीं भी आपने दवा करा ली हूँ कई किसी से लाब नहीं हुआ होगा इससे लाब हो जाएगा तो यह नुस्का है बहुत ही अ यूज करो अगर जिम जाते हैं तो भी आप यूज कर सकते हो आपको आपको धातु का प्रॉब्लम है बहुत परेशान है रो रहे हैं ठक गए हैं इधरोदर दवाई खाखा के तो आप लोग लोग उन लोगों के लिए बहुत अच्छा है ठीक है सरी का पत्रापंदूर करेग सरी को ताजगी लाएगा नसों में ताकत आएगी नसों में बलट का संचार बढ़ेगा और आपका भी रिगाड़ा हो जाएगा ठीक है बहुत अच्छा नुसका आप एक बार यूज करके देखो मजा आ जाएगा ठीक है यही था नुसका फिर बता दूं सिलाजीत को असली होता है उसे आप एक चमत सहद में मिक्स करके आप खाओगे सुबह साम सुबह साम दो ग्राम पस यही है क्रिया आप लगातार एक महीं तक खाओ आपकी सारी समस्यां दूर हो जाएगा ठीक है चलते हैं मिलेंगे अगली वीडियो में तब तक इलिए धन्यवाद ख्या लख